जैहिंद आप देख रहे हैं, जिके संसार और BPSC को लेकर नई अपडेट आई है, मैं आपको इस ख़बर में पूरी तरह से बताने वाला हूँ, BPSC अब अलग-अलग PT के जगा हर साल एक common PT लेगा, यानि कि अब अलग-अलग PT नहीं होगा, CDP के लिए अलग नहीं होगा, आपका BPSC के लिए अलग नहीं होगा, तो अब सब के लिए एक सामाने PT होगा, common PT होगा, वो आपको इस ख़बर में निकल कर आ रहा है, चलिए पूरी खबर क्या है, मैं आपको बताओं कि 30 सितंबर को 69 प्री का आपको common PT के तौर पर आयुजित किया जाना है, और अगर पूरी खबर को देखे, तो अब समान प्रकृति वाले जो पद हैं, जो एक समान पद वाले हैं, उनके लिए अलग-अलग PT नहीं आयुजित की जाएगी, बलकि एक बार common PT लिया जाएगा साल में, और इसके बाद उनके score के अधार पर जो candidate होंगे, उनको अलग-अलग मेंस परिच्छा में बैटनी के अनुमती दी जाएगी, 68-वी BPSC PT जो है रविवार यानिकी आपका 12-2-2-23 को समाप्त हुआ और उसके बाद जो BPSC के अध्यक चातुल परसाद उनके बताया कि जो 69th PT प्री होना है, BPSC PT होना है, ओ अब common PT के तौर पे 30 सितंबर को आजित होगा, और इसमें 69 जो सुन्यूत प्राणभिक परतियों की परिच्छा होनी थी, उसमें CDPO और समान परिच्छा के जो अन्य कुछ परिच्छाएं हैं, उसे भी इसमें सामिल किया जाएगा, और मुख्य परिच्छाएं बैठने के लिए अभी अर्थियों को चैन किया जाएगा, चैन होगा, और जिन परिच्छाओं के लिए common PT लिया जाएगा, उनका result के अधार पे अलग उनको means में बैठने के अनुमती दी जाएगी, इसके सासाथ इसमें एभी बताया गया है, कि 68-वी मुख्य परिच्छा में GS के प्रस्णों को रियारेंज किया जाएगा, अब इसमें जो अपडेट आई है, हर पत्र का पहला प्रस्णों जो होगा, हर पेपर का पहला प्रस्णों ह होगा, उससे आपको करना ही होगा, और बैकल्पिक यानि जो ऑप्शनल होगा, उसमें निगेटी मार्किंग नहीं होगी, ठीक है, जो ऑप्शनल है, वो आपके ऐसा MCQ हो गया है, बहुत बैकल्पिय हो गया है, और इसमें 100 प्रस्णों होगे, और समय इसमें आपको 3 घंट प्रसासन विभाग के निजर सानुसार है, वो ही रहेगा, इसमें एक बड़ी खबर निकल कर ये भी आई है, कि आपको अभियर्थियों को सेंटर चुनने का विकल्प इसमें दिया जाएगा, पहले क्या होगा था था कि अपने अपने सहर या जिले में देने का परियास किय जाएगा, लेकिन इसमें ये बताया गया है कि कोई जरूरी नहीं है, कि सब को दिये गए बिकल्प का सहर ही मिल जाए, क्योंकि ये सेंटर की रप्ता पर निर्भर करेगा, और ये सही भी है, ये जरूरी नहीं है कि अगर मान लिजे कि सब को हमको पटना ही चाहिए, तो पास के सेंटर्यू उन्हें दिये जाएंगे, और 12 माई से 68 मुख्य परिच्छा होगी, जो 68 में सोनी है, और 12 माई से आजित की जाएगी, और 3 भागों में निबंध का प्रस्न पत्र होगा, तेकि VPSC के अध्यक जुहतुल परसाद, इन्होंने बताया कि 68 मुख्य परिच् हर भाग में 4 चार्चा निमंद होंगे, जिनमें से एक एक को लिखना होगा, पहला और दूसरा भाग UPSC के पटान पर होगा, जबकि तीसरा भाग में बिहार ओरियंटेट विसाय पर निमंद लिखना होगा, और इसमें बिहार की लोकुक्ति और मुहावरे से लेकर बिहार जैसे लो की परिक्षा भी, ठीक है सहाय के विवजर परादिकारी जैसे परिक्षा में इसमें GS के प्रस्ण के साथ लो भी एक पेपर होता है, जिसमें क्या है GS पेपर की परिक्षा कॉमन पीटी कंतरगती दी जाएगी, और ऑप्शनल पेपर की परिक्षा अलग से ली जाएगा, याद रखिएगा कि तकनिकी सेवा के परिक्षा के लिए अलग से होगा कॉमन पीटी, उन्हातरवी पीटी के साथ किनकी परिक्षाओं की कॉमन पीटी लिया जाएगा, और किनकी तकनिकी सेवा को अलग से कॉमन पीटी लिया जाएगा, इसकी सूचित जल्द है जारी कर दे जाएगी और अतुल परसाथ जो हैं उन्होंने बताया कि common PT की सफलता और अनुभव को देखने के बाद आगे भी इस पर नजर बनाया रखेंगे और मुख्य परिच्छा जो होगी यानि मेंस जो होगी उससे भी कही परिच्छाओं को मिलाकर एक लिखित परिच् कर सकते हैं